Good morning my dear students, एक बार पुनः आप सभी लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज जो कविता हम आप सबके सामने लेकर आए हैं उसका टाइटल है education of Nature, जिसे लिखे हैं विलियम वर्ड्सवर्थ, जो एक रोमांटिक कवि हैं और साथ ही साथ उनको हम पोएट ऑफ नेचर के रूप में भी जानते हैं। तो इस कविता को शुरू करने से पहले आइए इसके बैकग्राउंड के बारे में जान लेते हैं। इस कविता में लूसी नाम की एक काल्पनिक बालिका है जो बहुत ही सुंदर है और प्रकृति उसे अपने गोद में लेकर उसका पालन पोषण करना चाहती है, उसे शिक्षा देना चाहती है और चाहती है कि खुले वातावरण में उसका विकास हो। प्रकृति चाहती है कि उसे खुद शिक्षित करे और उसका पथ प्रदर्शन करे, किंतु दुर्भाग्य यह है कि लूसी बहुत शीघ्र मर जाती है। कवि को उसकी मृत्यु से बहुत गहरा धक्का लगता है। कवि अनुभव करता है कि वह अकेला रह गया है और वह लूसी की मधुर स्मृति में खो जाता है। तो चलिए इस पोयम को देखते हैं। education of Nature मतलब प्रकृति की शिक्षा। कवि उस काल्पनिक लड़की लूसी के बारे में कहता है कि three years she grew in sun and shower. अपने जीवन के प्रारंभिक तीन वर्ष वह सन मतलब धूप में एंड शावर मतलब बौछार में बिताई, अर्थात वह अपने प्रारंभिक तीन वर्ष खुले आसमान में रही। Then nature said, तब प्रकृति कही, a lovelier flower on earth was never sown. एक प्यारा पुष्प ऑन अर्थ मतलब पृथ्वी पर, वाज नेवर सोन मतलब कभी नहीं, सोन मतलब उगा, अर्थात इतनी प्यारी बच्ची अभी तक पृथ्वी पर पैदा नहीं हुई। This child I to myself will take. This child इस बच्ची को अर्थात लूसी को, I to myself will take मतलब मैं स्वयं लूंगी। She shall be mine, वह मेरी होगी। And I will make a lady of my own, और मैं अपने तरीके से अपने अनुसार उसको एक सभ्य औरत बनाऊंगी। Myself will to my darling be both law and impulse. प्रकृति कहती है कि my self मतलब मैं, will to my darling मतलब अपनी पुत्री को, be both law and impulse मतलब नैतिक नियम, एंड इम्पल्स मतलब अच्छी भावनाएं। मैं अपनी पुत्री को नैतिक नियम और अच्छी भावनाएं सिखाऊंगी। And with me the girl, और मेरे साथ, the girl मतलब यहाँ लूसी से मतलब है कि मेरे साथ Lucy in rock and plain, in earth and heaven, in glade and bower, shall feel an overseeing power to kindle or restrain.
मतलब मेरे साथ यह लड़की लूसी, इन रॉक मतलब चट्टान पर, एंड प्लेन मतलब समतल स्थान पर, इन अर्थ मतलब पृथ्वी पर, एंड हेवन मतलब खुले आसमान में, इन ग्लेड, ग्लेड उस स्थान को बोलते हैं जो पेड़ों के बीच में खाली स्थान होता है, तो कहती है कि खाली स्थानों पर, एंड बोअर मतलब कुंज, shall feel an overseeing power मतलब वह महसूस करेगी, एंड ओवरसीइंग पावर एक अलौकिक शक्ति को या प्राकृतिक शक्ति को, टू किंडल जो प्रेरित करती है, आर रिस्ट्रेन मतलब किसी चीज को नियंत्रित करती है। अर्थात मेरे साथ यह लड़की उस शक्ति को महसूस करेगी जो किसी चीज को प्रेरित करती है या नियंत्रित करती है। She shall be sportive as the fawn that wild with glee across the lawn or up the mountain springs. She shall be sportive, वह उसी प्रकार से स्पोर्टिव मतलब फुर्तीली होगी, एज मतलब जिस प्रकार से the fawn हिरन का बच्चा, that wild with ग्ली जो प्रसन्नता के साथ, अक्रॉस the lawn मतलब घास के मैदान को पार करता है या फिर घास के मैदान में खेलता रहता है, उछलता रहता है, or up the mountain springs या फिर पर्वतीय झरने, पर्वतीय झरने पर चलता फिरता रहता है, उसी प्रकार से लूसी भी फुर्तीली बनेगी या चंचल बनेगी। And her shall be the breathing balm, breathing balm मतलब हो जाएगा शक्तिशाली हवा, अर्थात वह शक्तिशाली हवा प्राप्त करेगी। एंड हर्ष the silence और वह वहां से शांति प्राप्त करेगी। And the calm of mute insensate things, insensate things मतलब निर्जीव वस्तुएं जैसे पर्वत, झील, चट्टान इत्यादि से वह शांति प्राप्त करेगी। The floating clouds मतलब बहते हुए बादल, there state मतलब अपनी अवस्था को, शैल लैंड मतलब उधार देंगे, टू हर मतलब उसको, अर्थात बहते हुए बादलों से वह चलना सीखेगी। For her the willow bend और उसके लिए जो वीलो के वृक्ष हैं वो बेंड मतलब झुक जाएंगे, अर्थात वीलो के वृक्षों से वह झुकना सीखेगी। Nor shall she fail to see और वह देखने में असफल नहीं होगी। इवन मतलब यहाँ तक कि in the motions of the storm मतलब तूफान की गति में भी। ग्रेस मतलब उस शान को, that shall mould जो ढाल देंगे, the maidens मतलब कुमारी के रूप को या आकार को, अर्थात जो लूसी के रूप या आकार को ढाल देंगे, बाय साइलेंट सिंपैथी एक शांत सहानुभूति के द्वारा। The stars of midnight shall be dear to her, अर्धरात्रि के तारे, मिडनाइट मतलब अर्धरात्रि के तारे उसे प्यारे होंगे। And she shall lean her ear in many a sacred place, और बहुत से एकांत स्थान पर वह अपने कान को, लीन मतलब ध्यान से सुनना, बहुत से एकांत स्थान पर वह ध्यान से सुनेगी। वेयर मतलब जहां, रिब्यूलेट्स मतलब छोटी छोटी नदियां, डांस मतलब कलकल की आवाज करते हुए बहती हैं। There way ward round मतलब अपने चक्कर में। And beauty born of murmuring sound shall pass into her face, और उन नदियों को देखने से उसके चेहरे पर मर्मरिंग साउंड मतलब जो उन नदियों की कलकल की आवाज होगी उससे उसके चेहरे पर सुंदरता दिखाई देगी। And vital feelings of delight मतलब वाइटल मतलब शक्ति देने वाली, फीलिंग्स मतलब भावनाएं, ऑफ डिलाइट मतलब प्रसन्नता की, और प्रसन्नता की शक्ति देने वाली भावनाएं शैल रियर हर फॉर्म उसके रूप को बनाएंगी। टू स्टेटली हाइट मतलब सीधा, अर्थात शक्ति देने वाली प्रसन्नतापूर्ण भावनाएं लूसी के शरीर को प्रभावशाली ऊंचाई देगी। हर वर्जिन बासम स्वेल, और उसका जो वर्जिन मतलब पवित्र, बासम मतलब वक्ष स्थल, स्वेल मतलब उभार आना, अर्थात उसके पवित्र वक्ष स्थल में उभार आएगा। Such thoughts to Lucy I will give, प्रकृति कहती है कि इस प्रकार के थॉट्स मतलब विचार मैं उसको दूंगी। वाइल मतलब जब, सी एंड I together वह और मैं साथ साथ, लिव मतलब रहेंगे, हियर मतलब यहाँ, इन this happy del मतलब इस प्रसन्न घाटी में, जब वह और मैं इस प्रसन्न घाटी में एक साथ रहेंगे तो मैं लूसी को ऐसे विचार दूंगी। दस नेचर स्पेक, इस प्रकार से प्रकृति कही। The work was done, Lucy को शिक्षित करने का कार्य समाप्त हो गया। How soon my Lucy sir race was run, अर्थात कितना जल्दी लूसी का जीवन समाप्त हो गया। She died, वह मर गई। एंड लेफ्ट टू मी, और मुझे छोड़ गई। This हेत, हेत मतलब इस बंजर भूमि में, दिस काम, इस शांति में, एंड क्वाइट सीन, और इस शांत वातावरण में, the memory of what has been, उसकी स्मृति जो कभी थी, and never more will be, और फिर कभी नहीं होगी। अर्थात वह मुझे उस स्मृति के साथ इस बंजर भूमि में और शांत वातावरण में छोड़ गई जो उसकी स्मृति कभी थी और फिर कभी नहीं होगी।